दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Jim Corbett की बुक द ओमनीबस और उसमें स्टोरी चल रही है the tallades man eater. कहानी के पिछले पार्ट्स प्लेलिस्ट में है, आगे की कहानी कंटिन्यू करते हैं। अब जब उस रिज पर Jim Corbett आगे बढ़ते जा रहे थे तो उन्हें मिले एक तेंदुए यानी कि लेपर्ड के पगमार्क। Jim Corbett अच्छी तरह से जानते थे कि अगर आज उन्हें टाइग्रेस के पगमार्क नहीं मिले तो फिर दोबारा नहीं मिलेंगे। अब Jim Corbett करीब एक मील आगे चलते हुए गए और वहां पर उन्होंने दो घोराल को भी डिस्टर्ब कर दिया। अब यहां पर Jim Corbett को टाइग्रेस के पगमार्क मिल गए और मिल गया सूखा खून। अब वही हुआ था जो Jim Corbett ने सोचा था। जब Jim Corbett की नजरों से वो टाइग्रेस ओझल हो गई थी पहाड़ के ऊपर, उसके बाद वो नीचे की तरफ उतरी थी, लेकिन नीचे उतरते वक्त उसके कंधे में चोट की वजह से उसे ज्यादा तकलीफ हो रही थी और जब तक वो दर्द की वजह से अपनी बेहोशी की हालत से बाहर आई, उसे एहसास हुआ कि नीचे उतरना ठीक नहीं है। तो वो वापस चढ़ी और उस गेम ट्रैक पर आ गई जिस ट्रैक पर अभी Jim Corbett चल रहे थे। अब आधे मील तक Jim Corbett उस टाइग्रेस के पगमार्क का पीछा करते रहे। एक जगह तो ऐसी आ गई कि जहां पर चौड़ाई थी सिर्फ पंद्रह फीट की। अब यहां पर टाइग्रेस ने नीचे उतरने की कोशिश की थी, वो सामने वाले जंगल में शेल्टर लेना चाहती थी। अब यहां पर उसके घायल पैर की वजह से वो गिरी या फिर उसे बेहोशी आ गई, इस बात का तो पता चल नहीं पाया, लेकिन वो टाइग्रेस फिसलने लगी और अपने दोनों पैरों को खोल के चौड़ा करके उसने अपने ब्रेक लगाए। अब Jim Corbett बोलते हैं कि वैसे तो मैं जहां कदम रखता हूं संभाल के रखता हूं और करीब करीब वैसे ही रखता हूं जैसे रखती है बकरी, लेकिन फिर भी वो चढ़ाई बहुत खड़ी चढ़ाई थी, मैंने रिस्क लेना ठीक नहीं समझा। मैं उस रिज के ऊपर ही चलता रहा। यहां से मुझे पहाड़ी पे कट मिल गया और उससे मैं रवीन में उतर गया। अब जहां से टाइग्रेस उतरी थी वहां पर रोड़ी यानी गिट्टियां भी पड़ी थी। अब जब तीस गज चौड़े रवीन में Jim Corbett चल के जा रहे थे तो उन्हें वो गिट्टियां नजर आ गई, यानी कि रोड़ियां नजर आ गई, जो कि चट्टानों के टुकड़े थे। अब जहां पर वो रोड़ियां थी उसके नीचे जो एक रॉक क्लिफ थी वो करीब साठ से अस्सी फीट ऊंची थी। अब वो इतनी ऊंची थी कि अगर उस ऊंचाई से कोई भी जानवर नीचे गिरता तो वो जिंदा नहीं रहता। अब जिस जगह पर टाइग्रेस गिरी थी वहाँ जब Jim Corbett पहुँचने लगे तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्हें सफ़ेद सफ़ेद पेट का हिस्सा दिख रहा था एक मरे हुए जानवर का। वो खुशी थी दो पल की खुशी, क्योंकि जिसका पेट Jim Corbett ने देखा था, वो था एक मरा हुआ सराव। और हुआ ये था कि सराव कहीं पर सो रहा था। अचानक से फिसलती हुई टाइग्रेस को जब उसने देखा, उसने नीचे छलांग लगा दी और गिरने से उसकी मौत हो गई। अब जिस जगह पर सराव गिरा था, वहाँ पर थोड़ी रेत पड़ी हुई थी। तो जो टाइग्रेस गिरी, वो इस रेत पे गिरी, इसलिए वो ज़िंदा बच गई, लेकिन उसकी चोट को फिर से नुकसान हो गया। अब दर्द से कराहती हुई टाइग्रेस ने उस मरे हुए सराव को वैसे ही छोड़ दिया, क्योंकि मन चंगा तो कठौती में गंगा, और जब मन ही नहीं है चंगा तो क्या करेगी टाइग्रेस सराव को खाके। अब यहाँ से टाइग्रेस ने रवीन को क्रॉस किया। अच्छा खासा खून गिर रहा था, क्योंकि इसकी चोट ताजी हो गई थी गिरने की वजह से। अब जहाँ से टाइग्रेस ने रवीन पर चढ़ने की कोशिश की थी, वहाँ का किनारा था तो कुछ ही फीट ऊँचा, लेकिन टाइग्रेस चढ़ नहीं पा रही थी। उसने दो तीन बार कोशिश की थी, लेकिन वो वापस गिर गई थी। अब Jim Corbett समझ गए थे कि वो उन्हें मिलेगी इसी रवीन में, आगे ही मिलेगी जो पहली झाड़ियाँ या छिपने की जगह मिलेगी, वहीं उनका सामना होगा टाइग्रेस से। लेकिन Jim Corbett की किस्मत उस दिन साथ नहीं दे रही थी, क्योंकि तभी काले घने बादल उमड़ आए और इससे पहले कि Jim Corbett का सामना हो उस टाइग्रेस से, जोरदार बारिश शुरू हो गई और जो टाइग्रेस के खून के निशान थे वो मिट गए। शाम ढल रही थी और Jim Corbett को काफी मुश्किल रास्ते से होके जाना था, कैंप पहुँचना था, तो वो वापस चल पड़े। अब Jim Corbett बोलते हैं कि भाग्य किसी भी तरह के खेल में आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिना भाग्य के आप उस खेल को खेल नहीं सकते, जीत नहीं सकते। और आज के खेल में, यानी कि शिकार के खेल में, भाग्य टाइग्रेस के फेवर में था, या यूँ कहे कि सारा का सारा भाग्य टाइग्रेस के पास ही था। आप सोचिए कि जहाँ उसके बच्चे लेटे हुए थे जिन्हें मैंने गोली मारी थी, वो टाइग्रेस वहाँ नहीं लेटी थी, घनी झाड़ियों के अंदर लेटी थी, तभी तो मैं पहचान नहीं पाया। दूसरा, जब मैंने गोली चलाई तो गोली उसको ऐसी हड्डी में ऐसी जगह लगी जहाँ से वो शरीर के अंदर घुस नहीं पाई, यानी गोली लगी उसके बॉल एंड सॉकेट जॉइंट में। ये टाइग्रेस का भाग्य ही तो था। उसके बाद वो टाइग्रेस दो बार ऊंची चट्टानों से नीचे गिरी। दोनों बार ऊंचाई इतनी ज्यादा थी कि टाइग्रेस का मरना निश्चित था। लेकिन जब वो पहली बार गिरी तो गिरी झाड़ियों के ऊपर, और जब दूसरी बार गिरी तो गिरी रेत के ऊपर। और जब फाइनली Jim Corbett उस टाइग्रेस से मात्र सौ गज की दूरी पर थे, तभी बरसात आ गई, खून के निशान मिट गए। Jim Corbett पता कैसे लगाते कि टाइग्रेस कहां पर है। लेकिन Jim Corbett बोलते हैं कि ऐसा नहीं है कि मेरा भाग्य बिल्कुल सो रहा था, थोड़ा भाग्य मेरे साथ भी था, क्योंकि वो टाइग्रेस अगर उस पहाड़ की ढलान से सीधे नीचे उतर जाती तो फिर वो मुझे दोबारा नहीं मिलती। लेकिन उसकी चोट की वजह से वो वापस घूमी, चढ़ के पहाड़ पर आ गई। यानी भाग्य मेरे साथ भी था। और अब मुझे भाग्य की वजह से यह भी पता है कि मुझे उस टाइग्रेस को ढूंढना कहां पर है। अगले दिन सुबह Jim Corbett उसी रवीन पर वापस आ गए। उनके साथ थे उनके छह गढ़वाली, क्योंकि पूरे पहाड़ पर सराव का मीट बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही पौष्टिक माना जाता है। और वो सराव जिसकी की गर्दन टूट गई थी, अच्छा खासा जवान सराव था। उसके अंदर इतना मांस था कि मेरे आदमियों के लिए पर्याप्त भोजन था। तो अपने आदमियों को उस सराव की खाल उतारने पर लगा के मैं उस तरफ बढ़ गया जहां कल मेरी मुलाकात होने वाली थी टाइग्रेस से। अब यहां पर आके मैंने पाया कि दो सकरे सकरे रवीन पहाड़ी की तरफ जा रहे हैं, दाहिने हाथ की तरफ। अब टाइग्रेस इन दो रवीन में से किसी एक रवीन को लेके पहाड़ी के ऊपर की तरफ गई होगी। तो मैंने पहले वो रवीन चुना जो नजदीक में था, लेकिन जब उस रवीन में थोड़ा आगे गए तो वो काफी खड़ी चढ़ाई वाला था और उम्मीद नहीं थी कि कोई tiger उस पर चढ़ सकता था। और इसमें आगे तीस फीट ऊंचाई वाला वाटरफॉल भी था। जब बारिश होती थी तो इस वाटरफॉल से पानी गिरता था। तो Jim Corbett वापस लौटे जहां से दो रवीन स्टार्ट होते थे। वहां से उन्होंने अपने आदमियों को आवाज़ लगाई जो कि वहां से पचास गज की दूरी पर थे, और उनसे कहा, आग जलाओ, उस पर केटली चढ़ाओ, मेरे लिए चाय बनाओ। अब Jim Corbett दूसरे रवीन में गए। यहां इन्होंने देखा कि जानवरों के आने जाने का रास्ता, यानी कि जानवरों के चलने की पगडंडी साफ नजर आ रही थी। अब ये गेम ट्रैक बाएं हाथ की तरफ था। इसमें जब Jim Corbett आगे बढ़े तो उन्हें टाइग्रेस के पगमार्क मिल गए। अब बारिश होने की वजह से उसके पैरों के बस नामो निशान ही बचे थे। अब जहां पर Jim Corbett खड़े थे वहां पर एक बड़ी सी चट्टान थी। जब इस चट्टान के पास Jim Corbett पहुंचे तो उन्होंने देखा एक जगह गड्ढा सा है। उस गड्ढे में पत्तियां पड़ी हैं और उन पत्तियों में ब्लड क्लॉट्स लगे हुए। तो जब वो टाइग्रेस पहाड़ी से नीचे गिरी थी, यहां पर आके रुक गई थी, आराम कर रही थी और यहीं पर थी तब तक जब तक उसने मेरी आवाज़ नहीं सुन ली थी जो मैंने अपने आदमियों को लगाई थी चाय बनाने के लिए। अब हर tiger का टेम्परामेंट अलग होता है। एक घायल टाइग्रेस क्या करेगी कुछ कहा नहीं जा सकता जब उसका सामना होगा एक इंसान से, ऐसे इंसान से जो कि पैदल हो। ना ही ऐसा कोई वक्त होता है, कोई समय सीमा होती है जिसमें यह बताया जा सके कि घायल होने के इतनी देर बाद तक कोई tiger खतरनाक होता है, क्योंकि tiger चार्ज कभी भी कर सकता है, कोई भी tiger कर सकता है। Jim Corbett बताते हैं कि मुझे याद है एक ऐसा tiger जिसके कि पंजे में एक इंच गहरा घाव था और 100 मीटर की दूरी से दौड़ते हुए उसने चार्ज किया था, यानी कि वो tiger जिसके पैरों में पाँच मिनट पहले ही चोट लगी थी। और मैंने ऐसा भी tiger देखा है जिसके जबड़े में चोट लगी थी, कई घंटों पहले लगी थी और उसने अपने नज़दीक तक पहुंचने दिया था, कोई हमला नहीं किया था। लेकिन यहां पर सवाल था एक man Eater टाइग्रेस का, वो क्या करेगी ये नहीं मालूम, क्योंकि इस बात की पूरी संभावना थी कि जब टाइग्रेस आदमी को देखेगी उसको अटैक करने के दो फायदे हैं, एक तो अपना बचाव और दूसरा भोजन का इंतजाम। Jim Corbett बोलते हैं कि जो tiger होते हैं जब तक कि वो घायल ना हो और या फिर वो man Eater ना हो, बड़े अच्छे स्वभाव के होते हैं। और अगर ऐसा नहीं होता तो जो हजारों लोग बसते हैं जंगलों के पास, जिन जंगलों में tiger रहते हैं, वो जिंदा नहीं बसते। और Jim Corbett बोलते हैं कि मेरे जैसा आदमी जो जिंदगी भर जंगलों में घूमा है वो जंगलों में घूम नहीं पाता अगर tiger अच्छे स्वभाव का ना होता। जनरली tiger गुस्सा तब होता है जब आप उसके बच्चों के करीब पहुंच जाओ या फिर आप उसके शिकार के करीब पहुंच जाओ। अपनी आपत्ति को tiger ग्राउल करके जता देता है और अगर वो ग्राउल काम नहीं करती तो फिर tiger चार्ज करता है और बड़ी जोर जोर से दहाड़ मारता है। अब अगर ये सारी चेतावनियां आप अवॉइड कर देते हो तो जो आपको चोट लगती है या जो आपको नुकसान पहुंचता है उसका जिम्मेदार आप tiger को नहीं ठहरा सकते, क्योंकि जिम्मेदारी घुसपैठिए की जो गया tiger के इलाके में। अब Jim Corbett बोलते हैं कि मैं आपको एक एक्सपीरियंस बता रहा हूं जिसके आधार पर मैंने ये नतीजा निकाला कि tiger अच्छे स्वभाव का होता है। Jim Corbett बोलते हैं, एक शाम को मैं और मेरी बहन मैगी बोर नदी में मछली पकड़ रहे थे। बोर नदी हमारे घर से तीन मील की दूरी पर थी। मैंने दो छोटी महासीर पकड़ ली थी और एक चट्टान पर बैठ के मैं सिगरेट पी रहा था। तभी जेफ हॉपकिंस हाथी पर बैठ के वहां आए, जो बन गए थे उत्तर प्रदेश के फॉरेस्ट कंजर्वेटर। उनके कुछ दोस्त आने वाले थे और उनके पास मांस कम पड़ गया था, तो वो शिकार पर निकले थे इस उम्मीद में कि या तो कोई मोर मार देंगे या मार देंगे कोई कांकड़ अपनी पॉइंट टू फोर जीरो राइफल से। अब क्योंकि जितनी मछलियां पकड़नी थी वो सारी मछलियां पकड़ चुके थे कॉर्बेट और मैगी, तो जेफ ने उन्हें आमंत्रण दिया कि क्यों ना आप मेरे साथ चलें शिकार पर, मुझे भी सुविधा होगी। तो Jim Corbett और मैगी ने उनका आमंत्रण स्वीकार कर लिया। अब हाथी पर बैठकर Jim Corbett ने महावत को रास्ता समझाया जिस इलाके में बहुत सारे मोर और कांकड़ मिला करते थे। अब ज्यादा ऊंची घास नहीं थी वहां पर। हाथी वहां से निकल रहा था। तभी एक पेड़ के नीचे Jim Corbett को एक मरा हुआ चीतल यानी कि स्पॉटेड डियर दिख गया। अब Jim Corbett ने हाथी को रुकवाया, सरक कर नीचे उतरे और ये देखने के लिए गए कि इस स्पॉटेड डियर को आखिर मारा किसने। ये एक बूढ़ी मादा चीतल थी जो करीब 24 घंटे पहले मरी थी। अब क्योंकि उस स्पॉटेड डियर पर, मादा चीतल पर कोई दांत के निशान या चोट के निशान नहीं थे, तो Jim Corbett ने अंदाजा लगाया कि यह पक्का सांप के काटने से मरी है। अब जैसे ही Jim Corbett वापस मुड़ने लगे कि वापस जाएं और हाथी पर बैठ जाएं, तभी उन्होंने एक पत्ते के ऊपर ताजे खून के निशान देखे। अब जो खून की बूंद गिरने का तरीका था उससे मालूम चल रहा था कि जिस जानवर से ये खून गिरा है वो उस मरे हुए चीतल यानी कि स्पॉटेड डियर से दूर जा रहा था। अब थोड़ा और आगे इन्होंने देखा Jim Corbett ने, तो देखा थोड़ी दूरी पर खून की एक बूंद और पड़ी थी। अब Jim Corbett ने सोचा कि ये खून के निशान किसके हैं, ये तो पता लगाना पड़ेगा क्योंकि कुछ तो गड़बड़ है। तो उन्होंने इशारे से हाथी को अपने पीछे आने के लिए बोला और पैदल ही चल पड़े उन खून के निशानों की जांच के लिए। अब करीब 60-70 गज अंदर जाने के बाद वो खून के निशान एक झाड़ी के अंदर जा रहे थे, जिस झाड़ी की ऊंचाई थी करीब 5 फीट। अब जब झाड़ी के नजदीक Jim Corbett पहुंच गए, जो कि अपनी मछली पकड़ने की रॉड हाथी के ऊपर ही छोड़ पाए थे, तो उन्होंने अपने दोनों हाथ से झाड़ी को खोला। अब जो दृश्य Jim Corbett ने देखा वो देख के इनकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि सामने पड़ा हुआ था एक मरा हुआ स्पॉटेड डियर, जिसके बड़े बड़े सींग थे, लेकिन उन सींगों पर वेलवेट चढ़ा था, यानी सींग नए आए थे, और उस स्पॉटेड डियर को खा रहा था tiger. और जैसे ही मैंने झाड़ी अलग की थी, मेरे सामने tiger बैठा था और उसके जो चेहरे के एक्सप्रेशन थे वो ये बोल रहे थे, दोष मेरे ऊपर आएगा, कर्म तुम कर रहे हो। और Jim Corbett बोले कि मैं अपने आप से भी यही कह रहा था कि भाई तुम ये क्या कर रहे हो। अब Jim Corbett को शौक लग गया था, वो वैसे के वैसे ही जड़वत हो गए। और Jim Corbett बोलते हैं कि शायद मेरा हृदय भी धड़कना बंद हो गया था। अब tiger मुझे देख रहा था, मैं tiger को देख रहा था, और tiger मुझसे इतनी दूरी पर था कि अगर वो अपना पंजा आगे बढ़ाता तो मेरे सिर पे चांटा मार सकता था। tiger अचानक उठा, पलटा और एक छलांग में वहां से गायब हो गया। हमारे आने के पहले ही tiger ने इस स्पॉटेड डियर यानी कि चीतल को मारा था। उस मरी हुई चीतल के बगल से उसे खींच के ले जा रहा था, तभी हम लोग पहुंचे थे। और उसके बाद का घटनाक्रम वही हुआ जो मैंने अभी बताया। और जो तीन लोग हाथी के ऊपर बैठे थे, उन्हें वो tiger तब नजर आया जब वो कूद के भागा। महावत चिल्लाया, खबरदार साहब, शेर है। यानी कि महावत मुझे बोल रहा था कि साहब सावधान, वहां पर tiger है। लेकिन उस tiger को तो मैं पहले ही मिल चुका था। अब वापस उस घटना पर आते हैं जहां Jim Corbett खड़े थे। सराव की खाल इनके आदमी उतार रहे थे। Jim Corbett वापस आए, इन्होंने चाय पी। तब तक उनके आदमी सराव के इतने छोटे टुकड़े कर चुके थे जिसे कि कैरी करना आसान हो। उसके बाद Jim Corbett उन आदमियों को लेके उस गड्ढे पे आए जहां पर पत्ते पड़े थे और टाइग्रेस का खून भी पड़ा था। अब जितने भी आदमी थे वो Jim Corbett के साथ बहुत सारी शिकार ट्रिप पर जा चुके थे और उन्हें भी जंगल का अच्छा खासा अनुभव था।
जितनी मात्रा में खून पड़ा था, उनको देख के सब लोगों का यही मानना था कि टाइगर्स को बहुत गहरी चोट है और इस घाव की वजह से वो अपने आप मर जाएगी। लेकिन Jim Corbett बोलते हैं कि उनकी इन बातों से मैं सहमत नहीं था, क्योंकि मेरा ये मानना था कि अगर टाइग्रेस को समय मिल गया तो ये घाव अपने आप भर जाएगा और टाइग्रेस बच जाएगी। और जितनी लंबी इस टाइग्रेस की ज़िंदगी होगी, उतना मुश्किल हो जाएगा tallades के लोगों का जीवन। अब अगर आप कल्पना करें एक गहरे और सकरे रवीन की, यानी कि पहाड़ी नाले की, जो कि पहाड़ी की तरफ से आ रहा है, उसका दाहिना किनारा, उसमें पेड़ तो बहुत सारे हैं लेकिन घास और झाड़ियां नहीं, और जो बायां किनारा है उस पहाड़ी नाले का, उसमें रिंगल यानी छोटे-छोटे बांस है और वहां पर और भी बहुत सारी झाड़ियां हैं। तो मैंने वो आपको जगह बता दी जहां मैंने और मेरे आदमियों ने पूरे दिन भर उस टाइग्रेस को ढूंढा। अब मैं चाहता था कि मेरे आदमी दाएं किनारे पर जहां पर बड़े-बड़े पेड़ हैं वहां चले जाएं, एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ जाएं और ऐसी जगह चढ़ जाएं जहां से उन्हें मैं नजर आता रहूं। और अगर वो मेरा ध्यान उनकी तरफ आकर्षित करना चाहें, यानी कि उन्हें जब टाइग्रेस नजर आ जाए तो वो अपने दांतों से सीटी बजाएं, जैसे कि पहाड़ के बच्चे बहुत अच्छी सीटी बजाते हैं। उनको टाइग्रेस से कोई खतरा नहीं होगा क्योंकि उस साइड झाड़ियां हैं नहीं और वो सारे के सारे माहिर पेड़ पर चढ़ने वाले हैं। और वैसे भी जो टाइग्रेस के पैरों के निशान मिले थे वो ये बता रहे थे कि जब वो पहाड़ के ऊपर चढ़ रही थी तो वो बाएं किनारे की तरफ गई थी। अब Jim Corbett बोलते हैं कि मैंने पहले कहीं बताया है कि जंगल लोर कोई साइंस नहीं होता, किताबों में नहीं पढ़ा जा सकता, इसे तो अनुभव से ही सीखा जा सकता है। अब ये अनुभव कितने दिन में आएगा इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। और इसी तरह से जो tiger को ट्रैक करने की कला है वो भी कब आएगी, कितने दिनों में आएगी, कुछ नहीं कह सकते। अब जो tiger को ट्रैक करना है वो भी घायल tiger को, शिकार वो स्पोर्ट्स की यानी कि शिकार के खेल की सबसे ज्यादा रोमांचित करने वाली बात है और मुझे भी सबसे ज्यादा यही पसंद है क्योंकि इसमें पल पल में रोमांच भरा होता है। आपको नहीं पता होता अगले सेकंड आपका tiger से सामना हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अब ट्रैकिंग करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका तो ये होता है कि जो खून के निशान हैं उनका पीछा कीजिए, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप उस ट्रेल पर जाएं जिस पर खून के निशान भी नहीं है। अब Jim Corbett बोलते हैं कि मुझे तीसरा तरीका भी पता है जहां पर खून के निशान भी नहीं है, पैरों के निशान भी नहीं है, जहां पर खून नहीं है, जहां पर मक्खियां बहुत ज़्यादा है, तो उन मक्खियों को देख के भी tiger का पता लगाया जा सकता है। दूसरा, मांस खाने वाली जो बर्ड्स होती हैं उनको देखकर भी tiger का अंदाज़ा लग जाता है। अब जो प्रचलित तरीके हैं, जो मैंने आपको पहले दो तरीके बताए, उसमें से सबसे बढ़िया तरीका है कि आप उस ट्रेल पर चलें जिसमें खून के निशान हो, क्योंकि आपका सामना होने वाला है एक घायल जानवर से। लेकिन खून हमेशा ही रिश्ता नहीं रहता है, तो घायल जानवर को ट्रैक करने का भी दूसरा तरीका होता है, और वो होता है या तो उसके पैरों के निशान देख के, या फिर जो झाड़ियां दब जाती हैं उससे उसके जाने का अंदाज़ा लगा के। अब जिस भी जानवर को आप ट्रैक कर रहे हो, वो ट्रैकिंग आसान भी हो सकती है, मुश्किल भी हो सकती है। वो इस बात पर डिपेंड करता है कि वो ज़मीन सॉफ्ट है कि घास है कि वहाँ पर मिट्टी है। और दूसरा, जिस जानवर को आप ट्रैक कर रहे हो उसके पैर मुलायम हैं कि उसके पैरों में खुर हैं। अब जब टाइगर्स ने वो जगह छोड़ी थी, जब Jim Corbett ने अपने आदमियों को चाय बनाने के लिए आवाज़ लगाई थी, उस टाइम तक टाइग्रेस के घाव से खून आना बंद हो गया था। उससे मवाद सा आ रहा था क्योंकि उसके घाव में सेप्टिक हो गया था, लेकिन वो मवाद इतना ज़्यादा नहीं आ रहा था कि उसको देखकर टाइग्रेस को ट्रैक किया जा सके। तो Jim Corbett ने सोचा कि उस टाइग्रेस का पता Jim Corbett लगाएंगे उसके पैरों के निशान को ध्यान में रख के और उन मुड़ी हुई घास और झाड़ियों को देख के जो कि उसके जाने की वजह से मुड़ गई हैं। अब जिस तरह के धरातल पर Jim Corbett थे उसमें निशान तो मिल रहे थे, निशान ढूंढना मुश्किल काम नहीं था, लेकिन ये बहुत ही धीमा काम था और वक्त मेरे फेवर में नहीं था, वक्त टाइग्रेस के फेवर में था। जितना लंबा ट्रेल होगा उतना समय लगेगा, उतना मौका उसको मिलेगा अपने घाव को रिकवर करने के लिए, और उतने ही चांसेस कम होते जाएंगे कि मैं उस टाइग्रेस को ट्रैक कर पाऊं। अब जो तनाव था वो Jim Corbett के ऊपर बढ़ता जा रहा था। तो दोस्तों, आज की कहानी में इतना ही, बाकी की कहानी कंटिन्यू करेंगे अगले एपिसोड में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.